प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का 17 सितंबर को जन्म दिन आता है और इसी के चलते उनके प्रशनसक उनके लिए नजाने क्या क्या करते आ रहे हैं इसी कड़ी में हम आपको एक और प्रशनसक के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने नरेंद्र मोदी के लिए एक बहुत इस साल भी सूरत के बेकर्स ने उनके जन दिन को भवित तरीके से मनाने के लिए एक बहुत विशाल काई केक तयार किया है ब्रेड लाइनर बैकरी के मालिक ने 700 फुट लंबे और 7000 किलोग्राम का केक बनाया जाने की गोश्णा की है और इस केक को शहर के 700 इमानदार लोग काटेंगे ये भी बैकरी के ओनर ने बताया है इसके अलावा अन्य भी बैकरियां है जिन्होंने मोदी जी के लिए केक तयार किया है एक अन्य बैकरी है जिसका नाम है अतुल बैकरी इस ने आदिवासी शेत्रों के 370 स्कूलों के 12,000 बच्चों को भोजन के पैकिट बाटने की गोशना की है और ये कहा जा रहा है कि ये सबी बच्चे कुपोशन से पीडित हैं और प्रधान मंतरी मोदी के जन्म दिन पर ये बैकरी उन कुपोशित बच्चों के लिए भोजन की व्यवस्था करना चाहती है उन्होंने कहा कि ये भोजन, पोशन, आइरन, फाइबर और विटामिन से भरा होगा और ये कुपोशन से लड़ने के लिए अपना द्रड़ संकल्ब दिखाएगा पीएम का सपना है कि वो कुपोशन मुक्त भारत देखना चाहते हैं और हम उनके सपने को साकार करने में उनकी मदद करेंगे बैकरी का जश्न बनाने का अपना तरीका है और इस साल बैकरी पीएम मोदी का जन दिन बनाने के लिए बैकरी में 700 फिट लंबा केक बनाने जा रही है और इस केक को 17 सितंबर को कन्वेंशन सेंटर में बनाया जाएगा ब्रेड लाइनर के नितिन पटेल ने ये बताया है कि ये सबसे बड़े केक का विश्व रिकॉर्ड होगा और भ्रष्टा चार मुक्त भारत की ठीम का होगा हम उमीद करते हैं कि बड़ी संख्या में मोदी की समर तक हम से जुड़ेंगे तो आपने देखा कि दुनिया में मोदी जी के कितने प्रशन सक है कि उनके लिए इतना विशाल का एक केक बनाया जा रहा है इस केक का वजन विक्रम लेंडर के वजन से भी जादा बताया जा रहा है सब्सक्राइब आर चानल और प्रेस्ट बल इकन फोर मोर अपडेश